नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपका। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं ऐसी चीज के बारे में, ऐसी नॉमिनल चीज के बारे में, ऐसी रेगुलर चीज के बारे में जिसे आप डेली यूज करते हो। आपको पता हो या ना हो, लेकिन आप उसे डेली यूज करते हो, जिसका नाम है ईमेल। क्या नाम है उसका? उसका नाम है ईमेल। दोस्तों हम बात करने वाले हैं ईमेल के कि हमारे लाइफ में कितना इंपॉर्टेंट ईमेल है, ये ईमेल जो है वो कितना इंपॉर्टेंट हमारे लाइफ में चल रहा है, हमारे लाइफ में कितना इंपॉर्टेंट ईमेल है, पूरी चर्चा हम लोग करने वाले हैं दोस्तों कि किसने बनाया, रे टॉमलिंसन ने बनाया 1960 में, 70 में स्टार्ट हुआ, कैसे क्या हुआ, पूरी हिस्ट्री, पूरी जानकारी, पूरी चीजों के बारे में दोस्तों हम लोग जानेंगे। बस इस वीडियो को आखिरी तक आप देखते रहिएगा, बहुत मजा आने वाला है। तो मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं uniqueonlineguru चैनल। तो दोस्तों चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। तो दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं किसकी? ईमेल की। किसकी बात करने वाले हैं? ईमेल की। तो ईमेल की अगर हम बात करें तो ईमेल का मतलब होता है, ई का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक। क्या होता है भाई? इलेक्ट्रॉनिक होता है। ई का मतलब क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक होता है। यानी मतलब क्या हुआ, इलेक्ट्रॉनिक मेल की हम लोग बात करने वाले हैं। किसकी बात करने वाले हैं? इलेक्ट्रॉनिक मेल की बात करने वाले हैं। इसे रेम टॉमलिंसन ने जो है, रेम टॉमलिंसन ने, रेम टॉमलिंसन ने इसे 1960 में स्टार्ट किया था। कब स्टार्ट किया था? 1960 में इसे स्टार्ट किया था और 1970 से ये रेगुलर यूज में आने लगा। दोस्तों मींस क्या हुआ कि हमारे आप जैसे अदर कंट्री वाले जो है इसको यूज करना शुरू कर दिए थे। 1970 से रेगुलर यूज में आ गया, लेकिन इसकी खोज कब हुई थी? 1960। मींस क्या हुआ, 1960 यानी 1960 में ये स्टार्टअप हुआ और 1970 में रेगुलर यूज में आने लगा। दोस्तों एक्चुअल में जो हमारा ईमेल होता है ना, ये डेली रूटीन में यूज होता है। कब यूज होता है भाई? ये डेली रूटीन में होता है। आज के समय की अगर हम बात कर लें तो ये बिजनेस सेक्टर में भी यूज होता है। किसमें यूज होता है? बिजनेस सेक्टर में यूज होता है, एजुकेशन सेक्टर में यूज होता है। किसी भी सेक्टर की मैं बात कर लूं, ऑल सेक्टर की बात कर लूं, मैं किसी भी चीज की लिखूंगा नहीं, चाहे वो रिसर्च की बात कर लें या फिर हम किसी रूटीन की बात कर लें या फिर हम यूट्यूब, किसी भी सेक्टर की बात कर लें, कोई डिफिकल्ट वेबसाइट जब हम लोग ओपन करते हैं तो वहां पे ईमेल मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। क्या होता है दोस्तों? ईमेल आईडी मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, जिसकी जानकारी हम लोग पूरी इस वीडियो के माध्यम से ले रहे हैं। हमारे लाइफ में, हमारे लाइफ के सेक्टर में email, social networking, chat, blog, ये सारी चीजें जो हैं इंक्लूड हो चुकी हैं, सभी लोग यूज कर रहे हैं। आज के समय में सोशल मीडिया से अच्छा कोई साइट है ही नहीं है, कोई वे है ही नहीं है। ब्लॉग की बात करें तो ब्लॉग लोग यूज कर रहे हैं, सोशल नेटवर्किंग के बाद ईमेल आईडी भी लोग यूज कर रहे हैं, तो सारी चीजें इसमें लोग यूज कर रहे हैं। Through internet we are connect the whole worlds, यानी क्या कह सकते हैं हम लोग, यहां पे हम लोग कह सकते हैं through internet we are connect all worlds. क्या है ऑल वर्ल्ड्स, यानी कि पूरे ब्रह्मांड को, पूरे विश्व को हम लोग जो है थ्रू इंटरनेट के कनेक्ट कर सकते हैं। कोई भी एड्रेस कहीं पे भी सेंड कर सकते हैं ईमेल आईडी के माध्यम से। किसके माध्यम से दोस्तों? ईमेल आईडी के माध्यम से। पहले के समय में क्या था, पहले के समय में लोग जाते थे, लाइन लगाते थे पोस्ट ऑफिस में, कोई भी एसएमएस सेंड करना होता था, कोई भी हमें पत्र भेजना होता, कहीं तार भेजना होता था, तो लोग क्या करते थे, वो लोग जाते थे कहाँ, पोस्ट ऑफिस में जाते थे। पोस्ट ऑफिस में जा करके वो लोग लाइन लगाते थे, टिकट खरीदते थे, फिर फॉर्म फिल करते थे, फिर पोस्ट इंक्लूड करते थे, फिर लिफाफा खरीदते थे, उसमें रख के पूरा अच्छे से गोंद वोंद लगा के, टैप वैप लगा के, सेलो टेप वगैरह, तो क्या करते थे उसको लोग सेंड करते थे, पैसा भी एक्सपेंस होता था। लेकिन ईमेल आईडी जो हमारा है वो फ्री अकाउंट है। सबसे बड़ी बात क्या है, ईमेल आईडी हमारा फ्री अकाउंट है। आप लोग एक बात जान लो, नोट कर लो अपने दिमाग में, हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी भी इलेक्ट्रॉनिक के माध्यम से कोई भी मैसेज सेंड कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, कोई भी मैसेज हम लोग आसानी से सेंड कर सकते हैं। तो ये हमारा दोस्तों ईमेल है। अगर हम बात करें ईमेल की, तो रेगुलर यूज कहां होता है भाई, स्कूल की बात कर लें, किसकी बात कर लें, हम लिखेंगे नहीं, आप लोग बस ध्यान से हमारी बात को सुन लो, समझ लो, पूरी जिंदगी नहीं भूलने वाला। किसी स्कूल की बात कर लें, फ्रेंड्स की बात कर लें, बैंक की बात कर लें, फॉर्म्स की बात कर लें, एवरीथिंग की बात कर लें, तो हमारा क्या होता है, ईमेल होता है दोस्तों। तो ईमेल भी हमारे दो तीन टाइप्स के होते हैं। हॉटमेल का नाम आपने सुना ही होगा, याहू मेल का नाम आपने सुना ही होगा, गूगल मेल का नाम आपने सुना ही होगा। सारे जो ईमेल्स हैं ये सारे ईमेल्स बेसिकली यूज किए जाते हैं इसमें, ठीक है। तो इस ईमेल की अगर हम लोग बात करें तो इस ईमेल में भी तीन पार्ट होते हैं। कितने पार्ट होते हैं? तीन पार्ट होते हैं। मैं आप लोगों को बता दूं कि ईमेल के हमारे तीन पार्ट होते हैं। कौन कौन से पार्ट होते हैं मैं आप लोगों को आज बता देता हूं, आज आप लोग जान जाओ, बहुत ही अच्छी बात है। इस वीडियो को आप लोग देख रहे हो तो बहुत अच्छी बात है। थ्री पार्ट्स इसमें होते हैं। कितने पार्ट्स होते हैं? थ्री पार्ट्स इसमें होते हैं। देखो जैसे मान लो मैंने क्या ईमेल आईडी लिखी, जैसे मान लो हमने लिखा unique group P V T dot L T D, ठीक है, at the rate Gmail dot com मैंने लिख दिया, ठीक है। अब ये क्या है, ये तीन पार्ट में डिवाइड है। सबसे पहला तो इसको हम लोग कहेंगे यूजर नेम। क्या कहेंगे भाई? यूजर नेम कहेंगे। क्या कहेंगे? यूजर नेम कहेंगे। लिमिटेड को क्या कहेंगे हम लोग? जो हमारा डॉट लगता है, जो हमारा मेल लगता है, जो हमारा एड, ये हमारा यहां तक रहेगा यूजर नेम। फिर यहां जो एट द रेट लगता है इसको हम लोग कहते हैं पट चिन्ह। क्या कहते हैं? ये एक प्रकार का हमारा मार्क होता है जिसको हम लोग कहते हैं पट चिन्ह। क्या कहते हैं? पट चिन्ह कहते हैं। और ये हमारा जो होता है ये होता है डोमेन नेम। ये क्या होता है भाई? ये होता है डोमेन नेम। तो डोमेन नेम इसमें होता है, पट चिन्ह होता है और यूजर नेम होता है। तो ईमेल आईडी में हमारा तीन चीज होता है जिसके माध्यम से हम कोई भी चीज आसानी से कहीं पे भी सेंड कर सकते हैं। दोस्तों अगर हम इसकी बात करें ईमेल आईडी की, तो ईमेल आईडी से क्या-क्या फायदे हैं। सबसे पहला फायदा क्या है कि हम लोग बहुत अच्छे से अपना कम्युनिकेशन कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? बहुत अच्छे से सारा अपना कम्युनिकेशन कर सकते हैं। किसी भी डेटा की बात कर लें हम, चाहे वो, अ, हमारा सॉफ्ट कॉपी हो या फिर कोई भी टेक्स्ट हो, कुछ भी हो, अगर ये हमें सेंड करना है तो हम आसानी से सेंड कर सकते हैं और क्या कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं। सेंड कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं। इसको कहीं कैरी नहीं करने की जरूरत है। तो आपको क्या करना है इसमें, ये no need to carry with you, ये नो, नो नीड है हमारा, no need to carry with you, no need to carry with you. आपको कहीं भी लेके जाने की जरूरत नहीं है। आपके पास आईडी और पासवर्ड रहेगा, आप होल वर्ल्ड में कहीं भी इसे ओपन कर सकते हैं दोस्तों, कहीं भी, भी जाके अपना क्या कर सकते हैं, आप यूज कर सकते हैं। अगर हम बात करें तो ये हमारा बेसिकली सॉफ्ट कॉपी होती है। क्या होता है ये हमारा, क्या होता है, ये सॉफ्ट कॉपी होता है दोस्तों, जान लीजिए क्या होता है, सॉफ्ट कॉपी। इसमें स्पेस भी होता है। बेसिकली जो हमारा होता है पंद्रह जीबी का स्पेस होता है। कितना? ईमेल आईडी में फ्री ऑफ कॉस्ट पंद्रह जीबी का स्पेस मिलता है दोस्तों। आप लोग जान लो, अपने डॉक्यूमेंट्स आप लोग आसानी से रख सकते हो, यूज कर सकते हो। तो बहुत ही अच्छी ईमेल है, आपको कुछ आज सीखने को मिला बिल्कुल। अगर आपको ये कुछ सीखने को मिला हो तो आप लोग कमेंट जरूर करेंगे। मैं आपके कमेंट का वेट करूंगा कि दोस्तों आज आप लोगों को क्या अच्छा सीखने के लिए मिला। आप लोगों के सुझाव, अगर आप लोगों में कोई कमी है, कोई कमी दिखती है तो बिल्कुल आप लोग सुझाव दे सकते हैं अपने छोटे भाई को। आप लोगों के सहयोग की जरूरत है दोस्तों, ठीक है। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो बिल्कुल आप लोगों को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है। और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।